स्वागत है आपका Capital TV Bihar के स्पेशल शो बिहार के चौसर में और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। देखिए, पूर्णिया की रुपौली उपचुनाव का रिजल्ट आने के बाद से कई तरह की चर्चाएं शुरू हो गई है। यह रिजल्ट कई मायनों में बेहद खास है। नीतीश और तेजस्वी के कैंडिडेट की हार बताते हैं कि अब सीमांचल की राजनीति बदल रही है। जी हां, purnialoksabha chunav में pappu yadav ने निर्दलीय जीत हासिल की तो निर्दलीय प्रत्याशी शंकर सिंह उपचुनाव में बाजी मार गए। तमाम ताकत और संसाधन झोंकने के बाद भी NDA और INDIA गठबंधन की हार कहीं ना कहीं इस बात का संकेत दे रही है कि सीमांचल की राजनीति बदल रही है। राजनीतिक जानकारों के अनुसार यहां जाति का जो जाल है वह अब टूटने लगा है। निर्दलीय शंकर सिंह NDA और इंडिया दोनों की वोट बैंक में सेंधमारी करने में कामयाब रहे हैं। रुपौली विधानसभा क्षेत्र में सबसे अधिक वोट गंगोता जाति का है। जदयू प्रत्याशी कलाधार प्रसाद मंडल और राजद की कैंडिडेट बीमा भारती दोनों ही गंगोता जाति से आते थे। अब तक पूरा वोट नीतीश के खाते में जाता रहा था, लेकिन इस उपचुनाव में यहां का किला दरक गया। तो वहीं INDIA गठबंधन का सबसे बड़ा वोट बैंक यानी कि मुस्लिम रुपौली में उनका साथ नहीं दिया। रुपौली विधानसभा में दूसरे नंबर पर मुस्लिम है। इनका वोट laluprasadyadav को मिलता रहा है। इस चुनाव में मुस्लिम वोट में भी काफी ज्यादा बिखराव हुआ। वहीं राजद में आने के बावजूद भी बीमा भारती से वोटरों का गुस्सा था, तो जदयू से भी यहाँ के दलित समाज के लगभग 25% वोटर नाराज थे और इसका लाभ भी शंकर सिंह को मिला। जदयू को भी इसका नुकसान उठाना पड़ा है, क्योंकि पहले बीमा भारती की कई शिकायतें मिली थी, लेकिन पार्टी ने इसके ऊपर संज्ञान नहीं लिया था। वैसे समाज भी बीमा भारती से काफी नाराज थे। निर्दलीय प्रत्याशी शंकर सिंह की छवि भले ही बाहुबलियों में रही हो, लेकिन क्षेत्र में वैश्य समाज में इनकी पहचान काफी अच्छी है। शंकर सिंह को आधे से ज्यादा वैश्यों ने अपना वोट दिया। शंकर सिंह को अगड़ी जाति का भी पूरा समर्थन मिला और इसकी वजह से जदयू को भारी नुकसान उठाना पड़ा। रुपौली में जदयू जीतते जीतते रही। मंत्री लेसी सिंह ने पूरा जोर लगा दिया था, लेकिन वे कलाधार मंडल को यहां से जीत दिलाने में सफल नहीं हुई। सवर्णों के वोट में बिखराव का खामियाजा कलाधार मंडल को झेलना पड़ा, तो वहीं pappu yadav की बीमा भारती के पक्ष में भावुक अपील भी अंततः काम नहीं आई। रुपौली में 10 से 12 हजार यादव का वोट है, लेकिन यादव वोट में भी बिखराव देखने को मिला। बीमा भारती के पति अवधेश मंडल से यादव समाज की पुरानी अदावत रही है। इसकी वजह से यादव का आधा वोट राजद को तो आधा वोट जदयू के प्रत्याशी को मिला। कलाधार मंडल कुछ महीने पहले लोकसभा चुनाव के समय जदयू का दामन थामे थे। इसको लेकर जदयू कार्यकर्ताओं में रोष था। यही वजह है कि अति पिछड़ा का जो भी वोट था वह शंकर सिंह को मिल गया।
राजनीतिक जानकारों के अनुसार रुपौली चुनाव में परिणाम से इतना तो तय हो गया है कि राजद और जदयू दोनों के परंपरागत वोट अब दरकने लगे हैं। निर्दलीय प्रत्याशी शंकर सिंह की जीत के मायने तलाशने में अभी दोनों दल लगे हुए हैं और दोनों दल अब कोशिश कर रहे हैं कि जो जातीय समीकरण या फिर जो राजनीतिक समीकरण सीमांचल में बदला हुआ है उस पर किस तरीके से काम किया जाए ताकि आने वाले चुनाव में उन्हें ज़्यादा नुकसान ना उठाना पड़े और इसका लाभ मिले। क्योंकि पिछले दो बार के अगर चुनाव को देखें, लोकसभा चुनाव पे भी नजर डालें तो यहाँ से निर्दलीय प्रत्याशी pappu yadav पर ही लोगों ने भरोसा जताया, जबकि दलीय जो भी कैंडिडेट थे उन पर भरोसा नहीं जताया और सेम चीज़ फिर से रुपौली उपचुनाव में दोहराई गई और इससे कहीं ना कहीं यह बात साबित होता है कि अब यहाँ की राजनीति की धारा पूरी तरह से बदल चुकी है, वोटरों का मन बदल चुका है और पहले जिस तर्ज पे वोट पड़ते थे उस पर बिल्कुल नहीं पड़ रहा है। तो आपको क्या लगता है, क्या वाकई में ऐसा है और क्या वाकई में यहाँ पर nitishkumar और तेजस्वी की ताकत कम हो रही है? आप कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं, वीडियो को शेयर करें और आगे के तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें हमारे साथ। देखते रहें Capital TV Bihar। धन्यवाद।